नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। कन्या राशि अप्रैल मई जून 2023 बड़ी सरप्राइज मिलेगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए अप्रैल मई और जून 2023 का महीना कैसा रहेगा, कौन सी बड़ी सरप्राइज मिलने जा रही है कन्या राशि को इन तीन महीनों में। अप्रैल मई और जून के महीने में कौन सी बड़ी गुड न्यूज़, कौन सी बड़ी खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाली है, क्या बड़े सौगात आपको मिलने वाले हैं, कौन से बड़े ग्रह आपको बड़ी सौगात दिलाने वाले हैं, आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो कन्या राशि को ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि अप्रैल मई और जून 2023 ये तीन महीना यानी कि अप्रैल मई जून का ये जो महीना रहेगा कन्या राशि को आपके लिए बड़ी सौगात लेकर आया है। कुछ बड़े ग्रह आपको बड़ी उपलब्धि कराएंगे। तो आइए जान लेते हैं कि अप्रैल मई और जून 2023 का महीना कन्या राशि को आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रह गोचरी स्थितियों के बारे में कि बड़े ग्रहों का गोचरी स्थितियां क्या रहेगी। तो देखिए, अप्रैल मई और जून के महीने में ग्रहों के राजा सूर्यदेव ये मीन राशि में यानी रहेंगे और अप्रैल के महीने में मेष राशि में अपनी उच्च राशि में आ जाएंगे और ये देवगुरु बृहस्पति के साथ यानी कि युति भी बनाएंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का भी 22 अप्रैल को बड़ा परिवर्तन होगा और ये मीन से मेष राशि में आ जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बात करें तो सूर्यदेव मई के महीने में वृषभ राशि में और जून के महीने में मिथुन राशि में गोचर करेंगे और देवगुरु बृहस्पति ये मेष राशि में ही रहेंगे 22 अप्रैल के बाद, यानी कि मई में भी और जून के महीने में। और यहाँ पर शनिदेव की बात करें तो ये कुंभ राशि में रहेंगे, तीन महीने कुंभ राशि में ही गोचर करेंगे। राहु मेष में, केतु तुला राशि में रहेंगे। तो दोस्तों ये थी कुछ बड़े ग्रहों का गोचरी स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि कन्या राशि को आपके लिए अप्रैल मई और जून ये तीन महीने कौन सी बड़ी सौगात लेकर आए हैं, कौन सी बड़ी सरप्राइज आपको मिलने जा रही है। तो चलिए सबसे पहले आपके करियर और कारोबार, बिजनेस, व्यापार की बात कर लेते हैं। फिर क्रमशः हम आपके पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, प्रेम जीवन, लव लाइफ, स्वास्थ्य, एजुकेशन सभी क्षेत्रों के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो देखिए, कन्या राशि को महत्वपूर्ण खुशखबरी तो ये रहेगी कि आपको नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ कई बड़े परिवर्तन होंगे। एक तो देवगुरु बृहस्पति का बड़ा परिवर्तन हो रहा है और सूर्यदेव का भी बड़ा परिवर्तन होगा अप्रैल के महीने में। तो अप्रैल के महीने में बड़ी सौगात, बड़ी सरप्राइज आपको नई जॉब को लेकर मिलेगी, नई नौकरी को लेकर मिलेगी।
और आपकी इनकम में बढ़ोतरी होगी, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। यानी यानी कि कहीं पर पैसे अगर आपके पड़े हुए थे, रुके हुए थे, वो पैसे वापस मिलेंगे। साथ ही साथ बता दें कि यहाँ पर कई बड़े परिवर्तन से आपको लाभ होंगे, क्योंकि यहाँ पर मंगल का भी परिवर्तन होगा और बुध ग्रह, चूँकि बुध ग्रह बुधादित्य राजयोग का निर्माण करेंगे, इसलिए कुछ बड़े ग्रहों के परिवर्तन के कारण बड़े धन लाभ की ओर यानी कि इशारा कर रहे हैं। साथ ही साथ बिजनेस व्यापार में रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। बिजनेस व्यापार में आपको आय में अधिक से अधिक वृद्धि देखने को मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक लाभ देखने को मिलेंगे। कई बड़े सुनहरे मौके मिलेंगे। जो कार्य काफ़ी समय से पेंडिंग पड़े थे, लंबित थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। तो मई के महीने में घर में शुभ कार्यक्रमों का आगमन होगा, जैसे कि शादी विवाह का आयोजन हो सकता है, धर्म कर्म का कार्य करेंगे और साथ ही नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। जून का महीना बड़ी सौगात लेकर, बड़ी सरप्राइज लेकर आएगा, खुशखबरी लेकर आएगा, यानी कि बैंक क्षेत्र से लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं और इस लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। नई उपलब्धियां प्राप्त होंगी, नए कारोबारियों के साथ जुड़ सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। नई इनकम की बढ़ोतरी होगी, कुछ महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी, प्रत्येक कार्य आसानी से बनते नजर आएंगे, लंबे समय से पेंडिंग काम भी बनेंगे, कुछ महत्वपूर्ण निर्णय डिसीजन लेने में सक्षम रहेंगे। घरेलू जीवन में चल रही समस्याएं दूर होंगी और अप्रैल मई जून के महीने में बड़ी सौगात ये भी है कि आपको किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति के साथ मिलने जुलने का मौका या फिर विदेश जाने का मौका मिलेगा। विदेश में जो लोग रहते हैं उनके लिए बड़ी सरप्राइज होगी, क्योंकि वहाँ पर उनका ट्रांसफ़र परिवर्तन के योग बनेंगे, उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग, बिजनेस व्यापार में लाभ होगा। सरकार की तरफ से कोई बड़ी सरप्राइज मिल सकती है। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, रिश्तों में मधुरता देखने को मिलेगी, छोटों का प्यार तो वहीं बड़ों के साथ स्नेह बनता हुआ नजर आएगा। कई बड़े अवसर प्राप्त होंगे, कुछ अधूरे कार्य बनेंगे, लंबे समय से पेंडिंग काम भी बनेंगे, कुछ महत्वपूर्ण कार्य बनेंगे, प्रत्येक कार्य आसानी से बनते हुए नजर आएंगे और इसमें आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत रहने वाली है। अप्रैल के महीने में बड़ी सौगात आपको यानी कि मिलेगी, खासकर जो लोग दलाली के काम करते हैं, जो लोग ठेकेदारी के काम करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा लाभ होगा। मैनेजमेंट के क्षेत्र में जुड़े हुए हैं तो लाभ होगा। बैंकिंग के क्षेत्र में आपको बहुत बड़ी सौगात मिलेगी। साथ ही संतान को लेकर बड़ी सरप्राइज आपको मई के महीने में मिलेगी। जून के महीने में बड़े अवसर प्राप्त होंगे। संतान की तरक्की और संतान की कामयाबी से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। बता दें कि देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन होगा 22 अप्रैल को, तो ये यानी कि कई बड़े लाभ दिलाएंगे, कई बड़े परिवर्तन भी होंगे और बुध राजयोग का निर्माण होगा सूर्य और बुध ग्रह का, तो बुद्धि तो मिलेगी, साथ ही साथ शिक्षा में सुधार होगा, शिक्षा में कंपटीशन, प्रतियोगी परीक्षा में अधिक से अधिक फायदा होगा। और जिनका एग्जाम आना था, एग्जाम यानी जिनका रिजल्ट आना था, रिजल्ट में आपको बहुत बड़ी यानी गुड न्यूज़ प्राप्त होगी, बहुत बड़ी सरप्राइज होगी। जो रिजल्ट होगा आपके पक्ष में आता हुआ नजर आएगा।
और प्रेम जीवन यानी लव लाइफ जो जुड़े हैं, लव लाइफ यानी कि जो प्रेम के मामले में जुड़े हुए हैं, उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति देखने को मिलेगी। प्यार के मामले में आप एक नई मिसाल स्थापित करते हुए नजर आएंगे। अधिक से अधिक एक दूसरे का सपोर्ट प्राप्त होगा, अधिक से अधिक एक दूसरे का साथ मिलता हुआ नजर आएगा। तो कई बड़े अवसर भी प्राप्त हो रहे हैं, कई बड़े सुनहरे मौके प्राप्त हो रहे हैं और इसका लाभ भी आपको उठाना चाहिए। यानी कि अप्रैल मई जून का महीना बहुत बड़ी स्थिति, बहुत बड़े शुभ समाचारों को लेकर आएगा। साथ ही साथ बता दें कि विदेश जाने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी चिंताएं हो सकती है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखें। अप्रैल के महीने में थोड़ी सी स्वास्थ्य जैसे कि सर्दी जुकाम, वायरल बुखार, मौसमी चीज़ें, मौसमी बुखार या फिर घुटनों के नीचे दर्द या पेट की समस्याएं देखने को मिल सकती है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना होगा आपको। और खान पीन की चीज़ों में परहेज करना होगा। और आपके घर में शुभ मंगल कार्य भी होंगे। मई और जून के महीने में शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा, शादी विवाह का आयोजन होगा। अविवाहित जातकों के विवाह के योग बन रहे हैं और साथ ही जिनका विवाह पहले से तय है वो शादी विवाह के बंधन में बनते हुए नजर आएंगे। तो घर में खुशियाँ भी छाए रहेंगी। घर में आपको बहुत बड़ी यानी कि सौगात मिलने वाली है। माता पिता का सपोर्ट भी प्राप्त होगा। तो ओवरऑल कहा जाए तो ये तीन महीना अप्रैल मई और जून का महीना बहुत ही शानदार रहेगा आपके लिए। इन तीन महीनों में अगर उपाय की बात करें तो आप हनुमान जी को यानी कि भुने हुए चने और गुड़ जरूर चढ़ाएं। गाय को आप यानी कि रोटी और गुड़ जरूर खिलाएं, इससे लाभ होगा। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें तो काफ़ी विशेष लाभ होगा। गणेश भगवान की पूजा आराधना करने से लाभ होगा। तो ये उपाय जरूर करिएगा, इससे आपको लाभ होगा। तो ये था आपके लिए राशिफल यानी कि अप्रैल मई और जून 2023 का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करिएगा jagendra mishra 07 पर। जय शनिदेव।